नमस्कार दोस्तों, कहानियों की श्रृंखला में आज सुनेंगे लोकप्रिय कथाकार अनिता रश्मि जी की कहानी वात्सल्य रस। तो आइए सुनते हैं कहानी। दादी माँ, तुम्हारी हथेली कितनी हॉट है, मैं उस पर सर रखकर सो जाऊं? उज्जवल के इतना कहते ही पार्वती गदगद। उस अनजाने शहर के उस बड़े से कमरे में एकाएक बहुत ही सुकून का एहसास होने लगा। हाँ बेटे, सो जा। कितने दिनों से किसी बच्चे को थपकी देने के लिए मेरी हथेलियां तरस गईं, पार्वती ने सोचा। अपनी दोनों हथेलियों के बीच उज्जवल के ललहुन कोमल कपोलों को खरगोश के बच्चे सा छिपा लिया। उनके चेहरे से एक स्निग्ध तरलता टपक रही थी। पूरा वातावरण गवाही दे रहा था। जैसे ही राम प्रसाद कमरे में आए, उन्हें बहुत संतोष का अनुभव हुआ। बहुत दिनों बाद उन्होंने पत्नी की आंखों, चेहरे के भाव, यहाँ तक कि शरीर की भाषा में भी बहती हुई तरलता देखी थी। विभोर हो कहा, पार्वती, तुम तो यहाँ फिर से बीस पच्चीस की हो गई। लोहित का बचपन याद आ रहा है ना? हाँ जी, लग रहा है हथेलियों के बीच लोहित सो रहा है, वह बिना हिले डुले बोली। अब मेरे मन को शांति मिली। उतना बड़ा लोहित अब ऐसे सोएगा? अफसोस कर रही है? नहीं, अफसोस कैसा, आप जानते हैं ना, मूल से ज्यादा सूत प्यारा होता है। पार्वती उज्जवल को धीमे धीमे थपकी देती रही। लोहित के विदेश जाने, फिर वापस आकर अलग शहर में बसने के कारण आंखों में जो सूनापन छा गया था, वह हटता सा लगा। पार्वती अब उन्हें बीच मझधार में छोड़कर नहीं जाएगी। उसके जीने के लिए यह बहाना काफी है। कुछ दिनों से वह यही सोच रही थी। राम प्रसाद पार्वती की तड़पन को देख देख बहुत घबरा गए थे। तुलसी के पौधे को नित्य सींचते हुए, संध्या दिखलाते हुए वह मन ही मन प्रार्थना में डूबी रहती। उत्साहहीन चेहरे में कभी चमक नहीं आ पाती। इन दस सालों में उसकी छोटी सी मुस्कान के लिए वे तरस गए थे। परसों लोहित की चिर प्रतीक्षित चिट्ठी लेकर डाकिया आया था। वह डाकिये को देख अंदर की ओर मुड़ गई थी। वैसे डाकिये के आने के टाइम पर उसे बाहर का ही काम रहता था। परसों भी बाहर का दालान झाड़ रही थी। राम प्रसाद ने ही पत्र लिया था। लो, आ गई बेटे की चिट्ठी, बुलाहट। मैं कहता था ना, लोहित हमें नहीं भूल सकता। उनका खिला खिला व्यवहार भी पार्वती को हर्षित न कर सका। वह चौंकी, फिर आम के बिखरे पत्तों को पूर्ववत झाड़ू से हटाते हुए पूछा, लोहित की चिट्ठी। वे आंगन में आम के पेड़ के नीचे बिछी खाट पर बैठते हुए बोले, हम दोनों को बुलाया है, लिखा है आप दोनों के बिना घर एकदम सूना है। आपका पोता भी आपको याद करता है, उसे देखने नहीं आइएगा। और लिखा है, आने के लिए लिखा उसने। अब सुधाई। वह रोष में डूबी झाड़ू चलाती रही, कान तो उनकी ओर ही थे। फिर अचानक कह उठी, हमारा पोता, हमारा पोता वह हमें याद करता होगा, कितना लंबा हो गया होगा ना। सुनते हैं बहू गोरी है, वह भी गोरा। हाँ होगा क्यों नहीं, उसकी दादी जो इतनी गोरी है। वे इतना कह उसकी चमकती आंखों में झांकने लगे। वह झाड़ू फेंक कर उनकी बात सुन रही थी। फिर से उठा झट सूखे पत्तों को बुहारती कहने लगी, कौन होती हूं मैं जो मेरा रूप रंग लेगा। चेहरा निष्प्रभ, पतझड़ के दिन उसके चेहरे पर भी पतझड़ छा गया। कभी बेटे लोहित के द्वारा उसके जन्मदिन पर लगाया गया बिरवा आज विशाल वृक्ष बन आधे आंगन को घेरे हुए था। मिट्टी के बाउंड्री वॉल पर पेड़ झुक आया था। अपनी डालियों को जबरन घर के अंदर घुसेड़ रखा था। उसकी एक भी डाल वह काटने नहीं देती। दिन भर में तीन बार पतझड़ी पत्तों को बुहारती, बेटे की याद संजोती। घंटों बीत जाते, उसका मन उसकी छाया से हटने नहीं देता। दोनों अक्सर वहीं बीत गए दिनों को मोती सा चुगते रहते। मानस पुत्र था वह विशाल आम्र वृक्ष। उसे लगाया भी तो था लोहित ने। उसका दसवां जन्मदिन था। बहुत शौक से कलमी आम का एक नन्हा पौधा लेकर रामप्रसाद आए थे। आनन फानन में आंगन के बीचों बीच गड्ढा खोदकर उसमें गोबर की खाद डाल मिट्टी को एक सार किया था पिता पुत्र ने। एक किनारे खड़ी पार्वती भी हंसे जा रही थी। जैसे वे हटे, पार्वती ने लोहित के पास आकर पौधा लगवाया था और मिट्टी गड्ढे में भर दी थी। कांसे के लोटे में रखे पानी को लोहित से ही हौले हौले डलवाया था। उसने उस बार लोहित को रेडीमेड धोती कुर्ता पहनाकर सर पर पगड़ी बांध मोर मुकुट लगा माथे पर तिलक कर कृष्ण की तरह सजाया था। वह कान्हा के बाल रूप पर वारी वारी जा रही थी। उसी आम के पौधे के चारों ओर देर तक लोहित मगन हो नाचता रहा था। बाद में उसी जगह पर कॉपी किताब लेकर बैठ जाता। आम का पेड़ और लोहित साथ साथ बढ़ रहे थे।
दोनों पति पत्नी के दिल में एक साध पल रही थी, बेटे को डॉक्टर बनाना और यहीं के नए बने अस्पताल में पदस्थापित करना। राम प्रसाद शिक्षक थे, गांव के स्कूल में ही अपनी सेवाएं दे रहे थे। दो वर्ष पहले ही पंचायत के चुनाव में जीते थे। मन में था, बहुत काम कर लिया, अब गांव की सेवा करनी चाहिए। अब तो शिक्षकों की स्कूल में कमी भी नहीं। बहुत काम किया था, अस्पताल का निर्माण भी उनकी लिस्ट में था। दसवीं पास पार्वती भी उनके सपनों के साथ थी, लेकिन बड़े हो गए लोहित की इच्छाएं और थीं। वह विशाल आम्र वृक्ष की ऊंचाई की तरह हाथ में नहीं आ रहा था। पिछले दस सालों से वह उसकी परछाई पकड़ने के लिए भागती रही थी, परछाई हाथ नहीं आ रही थी। उन दस वर्षों ने रामप्रसाद के सांवले हाथों गालों में झुर्रियां भर दी। गोरी मासूम कोमल दुबली पतली पार्वती झुर्रियों से अब भी अछूती थी। हाँ, मुंह इतना सा निकल आया था। चलो अब झाड़ू बहारू छोड़कर कपड़े सहेजना शुरू करो, कल सवेरे ही चल देंगे। पार्वती ने सर उठाकर हौले से उनके उत्साह को देखा। वे कहते रहे, चौदह पंद्रह घंटे का रास्ता है, लोहित का ड्राइवर रात तक गाड़ी लेकर पहुंच जाएगा। वे फिर से वर्तमान में आ गए। पार्वती जैसे सुन ही नहीं पाई। यहाँ भी तो सब समेट कर रखना होगा ना, देर करना ठीक नहीं। वे उठ खड़े हुए। उन्हें बेटे के पास पहुंचने की जल्दी थी। मैं नहीं जाती। आत्मदर्प से पार्वती का चेहरा तप गया। श्रम एवं अभिमान से गोरा चेहरा लाल हो उठा। आप हो आइए, उज्जवल को आंखों में बसाकर ले आइएगा। लो, तुम्हें अब मान हो गया। इतने दिनों से सबसे मिलने की रट लगाई थी, आज क्या हो गया? सुन रही मेरी बात, कहाँ खो गई? इतने साल बाद उसे होश आया कि गांव की गलियों में बूढ़े माँ बाप उसका बाट जो रहे हैं। मैं नहीं जाती, तुम जा सकते हो। मैंने मन को समझा लिया है, तुम भी समझा लो ना पार्वती। वे झाड़ू छीनते हुए बोले। पार्वती झाड़ू को कसकर पकड़े रही। एक तिरछी निगाह उन पर डाली। ऊपर सर उठा, गौर से गाछ की ऊंची फुनगी को देखा। फुनगी पर चंद कोमल ललहुन पत्ते और हरियाए पत्ते लहरा रहे थे। गहरे हरे पत्तों से होते हुए जड़ तक उसने गहरी निगाह डाली, फिर सर झुका लिया। एक अस्फुट स्वर, मैं समझना नहीं चाहती। बैठो, पहले शांत हो लो। उन्होंने गहरी सांस ली। मैं भी सोचता हूँ, इतने साल उसे हमारी सुध न आई, कभी देखने नहीं आया। बस दो जोड़ी कपड़े और महीने में दस हजार रुपया भेजता रहा कि हमारी ज़रूरतें पूरी हो गईं। बुढ़ापे में बस पैसे और कपड़े हमारी ज़रूरत है, बस पैसे और कपड़े। वे भावुक होने लगे।
हमारी भावना, हमारा अकेलापन, हमारा जुड़ाव कब आज के बच्चे समझेंगे? पार्वती उनकी भावुकता देख बेचैन हो गई। झाड़ू पटक उनके निकट आ गई। वे कहते रहे थे, आज वे कहाँ समझ पाते हैं कि उनकी उपलब्धि पैसे के परे भी उनका जीवन है। जहाँ उनकी नींव पड़ी वहाँ कोई उनका इंतजार कर रहा है। नींव के पत्थरों को कितनी जल्दी भूलने लगे आज के बच्चे। पार्वती ने उनकी आवाज में नमी महसूस की। हमारी आंखें पथरा गईं, न खुद आया न बस शादी की खबर भेज दी। उनकी आवाज के गीलेपन को पेड़ की जड़ों ने भी महसूस किया, न पोते के जन्म का ही समाचार दिया। सारी खबरें बाद में मालूम पड़ती रहीं। वे खांसने लगे, वे आहत। पार्वती समझ गई, भावनाओं के उठे ज्वार में उन्हें संभालना जरूरी। उनके हाथ पैर देर तक सहलाती रही थी। कभी घर पर ही ट्यूशन पढ़ाने वाली पार्वती उनकी इस जिद्दी खांसी को अच्छी तरह पहचानती है, बच्चों की तरह उन्हें संभालती है। अमेरिकी मूल की बहू बेटे को ऑस्ट्रेलिया में मिली थी। दोनों उस समय साथ पढ़ रहे थे। लोहित को विदेश भेजने के लिए उन्होंने कई खेत बेच दिए थे। लोहित पढ़ाई खत्म कर वहीं नौकरी करने लगा था। पाँच साल रहा होगा कि वैश्विक होते समय में ऑस्ट्रेलिया गए भारतीय लोगों पर हमले होने लगे और बीच में ही अपनी फैमिली के साथ वह लौट आया था। कहना चाहिए लौट जाना पड़ा था। उसकी पत्नी और साल भर का बेटा साथ में था। अपने को तो देखते नहीं, आप ही तो बोलते थे ना, कभी मुंह मत दिखाना। कैसे आता भला। वह जब विदेश में शादी करने की अनुमति मांग रहा था, राम प्रसाद ने गालियों भरा खत लिखकर आने से मना कर दिया था। उस समय मुंह देखते उनका दुर्वासा मुनि को मात कर रहे थे। क्रोध ही जिंदगी का बड़ा हिस्सा। कौन कहता वे लोहित के पिता थे। दुश्मन से भी बड़ा दुश्मन बन बैठा था अपना जाया। खबर भिजवा दी थी, खबरदार जो मुंह दिखलाया, जहर खा लूंगा। नोएडा में रहने लगा तब भी वही गुस्सा। कितने दिन बाद सेटल हो पाया, कोई खोज खबर नहीं ली, उबलते पकते रहे। उन्होंने एक ही बंदिश तो डाली थी, सब करना, बस मेम से ब्याह न करना। ये वह समय था जब माता पिता के अंदर उदारता नहीं आई थी। मेम एकदम त्याज्य। वे सिर हिलाने लगे। उनके घुटनों पर हाथ रख पार्वती बोल पड़ी, तुम्हारे गुस्से से डर गया होगा। राम प्रसाद हंसने लगे, देर तक हंसते रहे। अब ऐसे मत हंसो, किसे समझाती है रे पगली, अपने को या मुझे? बचपन में मारकर घर से बाहर कर देता था, तब तो डरा नहीं वह। हाथ पैर दबा घंटों चिरौरी करता, अब ऐसे नहीं कर सकता क्या? इतना बड़ा हो गया। पार्वती का आत्माभिमान कभी खिसक कर रामप्रसाद के पास चला जाता, कभी उसी के पास रहता। ऐसे भावुक क्षणों में दोनों एक दूसरे को भरपूर समझाते। वे क्षण हर दूसरे तीसरे दिन आ ही जाते, भरपूर जिद्दी क्षण। रात होते ही गाड़ी ले ड्राइवर सुरेश आ पहुंचा। एक कमरे से बारी में जाने का रास्ता था, पतले गलियारे से तो था ही। पार्वती कमरे में थी। आगे आंगन में जाने के बदले वह पीछे बारी में जाकर कुएं की जगत पर जा बैठी। सामने पुदीना लहरा रहा था, चारों ओर उसकी भीनी भीनी सुगंध तैर रही थी। उसका ध्यान नहीं गया। राम प्रसाद मनाने आए तो साफ कह दिया, मैं अभी नहीं जा पाऊंगी, जिद नहीं करो। अपने साफ सुथरे आंचल को कमर के गिर्द लपेटते हुए दूसरी ओर मुड़ गई। मैं भी नहीं जाता, जा। सवेरे अंततः गाड़ी लौट गई। एक हफ्ते बाद फिर गाड़ी हाजिर। पार्वती का मान स्थिर न रह सका जब उसने पांच वर्षीय बच्चे को उतरते देखा। कुएं से तुरंत निकाली गई बाल्टी पटकती चीखी थी, लोहित, एकदम लोहित। उज्जवल को पेट से चिपका कितने चुंबन जड़े गिनती नहीं। अंदर कोठरी में बैठे रामप्रसाद भी निकल आए। लोहित आया? चिर प्रतीक्षा में लीन आंखें अनहोनी देख रही थीं। हतप्रभ हो गई वाणी उनकी। वात्सल्य रस से पार्वती का चेहरा उद्भासित। वे समझ गए अब पार्वती का इनकार दम तोड़ देगा। मैं कहता था ना, यह तुम्हारे रूप रंग का होगा। लोहित ने भी तो तुम्हारा ही रंग चुराया था, है ना पार्वती? मैं तो उसके चेहरे के रस से अभिभूत हो वे चुप हो गए। उस घर के आंगन, बड़े से बरामदे, दालान, बारी, कुएं, वृक्षों, सब्जी के पौधों, तुलसी दलों, केले के पत्तों, आंवले के बीजों में अचानक वसंत आ गया। पतझड़ में गिरी पत्तियों, झरे पुष्पों, नंगे बिटपों के बीच बसंत। चौदह साल की उम्र में ब्याह कर यहाँ आई थी। उस पर वही कैशोर्य छा गया तुरंत। फिर जवानी आ गई थी। कभी चावल को सिलबट्टे पर पीस छिलका बनाती, कभी भिगोकर अरवा चावल सुखाने के बाद ढेकी में कूट मीठे गुड़ का अरसा तलती। क्या करे क्या नहीं, समझ नहीं पा रही थी। उसके घुटनों का दर्द, कलाइयों की सूजन, छाती पीठ की जकड़न, माथे की पीर और दिल के हंसते घाव सब छू मंतर। किस परी की जादुई छड़ी का कमाल। आज तीनों के चेहरे पर टपकने वाली गर्मी वातावरण में फैली थी। कौन किसका पूरक कहना कठिन।
दूसरे दिन सवेरा होते ही वे निकल पड़े। अरसा और चावल की पपरी साथ में बांध ली थी। धूल भरे रास्ते पर क्रेटा आगे बढ़ रही थी। विभिन्न प्रश्नों से व्यस्त रखने वाला उज्जवल निर्द्वंद सो रहा था। लोहित के वेल फर्निश्ड फ्लैट में घुसते ही उन्हें बहुत अपना अपना सा लगा। दरवाजा खोला उज्जवल की आया ने। साहब और मेम साहब दस बजे रात को आएंगे। ऑफिस में डेलीगेट्स आए हैं, उनको छुट्टी नहीं मिली, साहब बताने को बोले। उज्जवल के कमरे में ही उनका सामान लग गया। आया ने गर्मा गर्म सूप पिलाया। टमाटर का सूप देख पीकर हंसी पार्वती। ई बिलौती का रस है, ई सूप दौरा क्या होता है जी? अरे इधर अब तो माड़ को भी राइस सूप कहकर बड़े होटलों में बेचा जाता है। पार्वती गंभीर हो गई। सच, कितने लोग केवल माड़ पीकर भूख मिटाते हैं, उसको यहाँ होटल में बेचा जाता है। उसके आश्चर्य का ठिकाना न था। उसको अच्छे घर के लोग तो नाली में बहा देते हैं, राइस सूप। तभी बाहर गाड़ी की आवाज आई। दोनों की आत्मा कानों में सिमट आई। वे खड़े हो गए। पार्वती के पैर कांपने लगे। आया नीता आकर बता गई, साहब लोग आ गए, कितना याद करते थे आप दोनों को। वह चली गई। गाड़ी की आवाज कब बंद हुई उन्होंने नहीं सुना। उन्होंने सुना, मॉम डैड आ गए नीता? Yes sir. दोनों का जी मुंह को आने लगा। कैसा चेहरा हो गया होगा, उम्र की छाप पड़ी होगी, मोटा हुआ या। मारे उत्सुकता के रामप्रसाद बाहर आ गए। तब तक वे अंदर घुसे। पहले पिता फिर मां के आंसू बांध तोड़ बह निकले। पार्वती तो बेहाल। उज्जवल को बेड पर छोड़ बेटे से लिपट हिचकियां लेती रही। पल ठहर गए। इन पलों में सारा मान, सारा गुस्सा, सारी शिकायतें बह गईं। बेटे के रूठे कपोलों को हाथों में भर लिया। तुम्हारी हथेलियां अब भी उतनी ही गर्म है माँ। इसकी जरूरत इतने सालों में कभी नहीं पड़ी। माँ बाप से भी कभी कोई रूठता है? गांव की वो गलियां कभी याद ना आई। उसके शब्द टूट रहे थे, पर संचित दर्द बह रहा था। जहां बचपन बीतता है उसकी याद कभी कोई भूलता है? मैंने अब तक तुम्हारे कंचे, गिल्ली डंडा, तुम्हारी स्लेट पेंसिल, पहली कलम, पोतड़े फलियां, पहले साल के सारे कपड़े सहेज रखे हैं और तुमने जीवित माँ बाप को अपनी जिंदगी से निकाल फेंका। तुम अकेले थोड़े ना हो, तुम्हारे जैसे कई। फिर अचानक उसे कोने में खड़ी बहू की याद आ गई। उधर मुड़ी की मेम बहू की आवाज कानों में पड़ी, मॉम, मेरे सन को भी आपकी गर्म हथेली की नीड है। दोनों कंधों पर उसके हाथ पड़े, पर वह समझ नहीं पाई क्या उत्तर दे।
मन कह रहा था, ये लोग गांव में नहीं रह सकते तो क्या, हम यहीं साथ रह लेते हैं, मतलब साथ रहने से है। बहू का व्यवहार अच्छा था, समय नहीं दे पाते दोनों, बस यही कमी थी। सुबह सात बजे निकल नौ बजे रात तक लौट पाते। आते ही पार्वती ने घर संभाल लिया, खासकर उज्जवल को। उसके खाने पीने सोने खेलने का खूब ध्यान रखती, उसका मन भी रमा रहता। लेकिन छह महीने में ही पार्वती का मन भर गया। उसने लोहित को सपरिवार गांव में बसने की दावत दी। वह उसकी बात उसकी चिरौरी नहीं टालेगा, टाल ही नहीं सकता, उसे पक्का भरोसा था। वह लोहित के कमरे की तरफ बढ़ी। लैपटॉप खुला था और सामने लोहित बैठा था। पास में ही पानी के पीताभ बोतल संग खाने का सामान पड़ा था। टेबल पर एक तरफ रखी पत्नी की नारंगी मिनी स्कर्ट में तस्वीर को देखते हुए लोहित ने कहा, आपसे कुछ कहना है। वह आवाक रह गई जब लोहित ने उसका हाथ थाम लिया और उत्साह से किलकते हुए कहा, thank you mom. Thank you? Thank you किस बात का? तुम उज्जवल को सिखाते हो कि रिश्ते में नो thanks no. बात अधर में लटकी रह गई। वह बीच में बोल पड़ा, आपने इतने दिन मेरे बेटे की देखभाल की, अकेले घर में उसे छोड़ने में चिंता होती थी। स्कूल से आने के बाद देखने वाला कोई नहीं, स्कूल भी ठीक से नहीं भेज पाते थे। मेड भी आपके कारण ही इतने दिन टिकी। तुम्हारा बेटा उज्जवल सिर्फ तुम्हारा बेटा है? कंधे पर हाथ से सहलाते हुए लोहित अपनी धुन में बोलता रहा, हम आपसे कब से कहना चाह रहे थे, हमें नॉर्वे जाना है। खुद को मुश्किल से संभाला दोनों ने। देर तक चुप्पी पार्वती ने तोड़ी। फिर बाहर जाने की बात क्यों, गांव चलो। नहीं मॉम, अब वहां क्या रखा है। राम प्रसाद ने भी कहा, अब कहीं मत जाओ, इंडिया में रहो, बहुत सारे लौट आए हैं। डैड नहीं, हमारे सपने कुछ और हैं। हम हमने पासपोर्ट वीज़ा सब बनवा लिया है। लोहित के मुंह पर शिकन नहीं, उत्साह की झलक थी। अगले महीने दस तारीख को जाना है। अगले महीने? बस बीस दिन बाद। एक बार भी बताया नहीं। उज्जवल के बिना दोनों के मुंह खुले के खुले रह गए। पार्वती के बोल भी फूटे थोड़ी देर बाद, अगले महीने? पूछने या बताने की जरूरत नहीं समझी, इतना रहस्य। इस संडे को सुरेश आप दोनों को छोड़ आएगा, हम नहीं जा पाएंगे। ऑफिशियल फॉर्मेलिटीज पूरी करनी है। दो दिन के लिए उज्जवल भी चला जा।
दो दिन में क्या मिल जाएगा? नहीं, उसे थकाने की जरूरत नहीं। रात में नए वीआईपी को पार्वती ने धीरे से खोल तय किए गए कपड़ों के नीचे हाथ डाला। उसके हाथों में लोहित का बचपन आ गया। पुराने छींटदार बक्से को वेल फर्निश्ड घर से कब का बाहर फिंकवा दिया गया था। उसने हौले से उज्जवल को देखा। वह बेड पर बेखबर सो रहा था। फिर राम प्रसाद की ओर निगाहें डाली। वे दीवार की तरफ करवट ले सोए थे। पार्वती को पता है जगे थे। उसने धीमे से लोहित के बचपन को उज्जवल के कवर्ड में उलट दिया। नन्हे नन्हे कपड़े, हाथ के बने गुड्डे, पहली वर्षगांठ पर लोहित के सर पर बांधा गया मोरपंख, छोटी मोतियों की माला, छुटपन में कमर में बांधा गया काले धागों का डंडक डोर, कंचे, छोटे छोटे रुमाल और मासूम हंसी किलकारी। दूसरे दिन ही उसने जिद मचा दी। लोहित बहू उज्जवल एक दिन रुकने के लिए कहते रहे, वह नहीं मानी। उसके आगे किसी की चली भी नहीं। दोनों को क्रेटा छोड़ने आई। धूल भरे घर में घुसते हुए रात के नौ बज गए। सब तरफ धूल का गुबार। थोड़ी दूर कच्ची सड़क है। उसने उनके मुंह, कान, बाल सब धूल से भर दी। सुरेश ने घर की सफाई करनी चाहिए, दोनों ने मना कर दिया। सुरेश की आवश्यकता यहाँ से ज्यादा वहाँ है। बहुत सारे काम निपटाने हैं, समय कहाँ है। उसे जल्द वापस भेज दिया गया। सुरेश को रात के खाने के लिए लोहित ने पैसे दिए थे, अतः उसकी चिंता नहीं थी। उनसे कुछ खाया पिया नहीं गया। खाट पर मोड़कर रखे गए बिस्तर खोल किसी तरह बिछाया राम प्रसाद ने और पड़ गए। पैताने पार्वती भी ढह गई। रात कैसे बीती दोनों ने एक दूसरे को नहीं बताया। वे चेहरे करुण रस से ओत-प्रोत। एकदम भोर में राम प्रसाद की आंखें झपक गईं। धूप सर चढ़ नाचने वाली थी कि खुल भी गईं। पार्वती बिस्तर पर नहीं थी, किसी कमरे में नहीं, रसोई में नहीं, पिछवाड़े नहीं, कुएं में झांका वहां भी नहीं। वे बदहवास, कानों ने सुनना, आंखों ने देखना बंद कर दिया। उनकी घबराहट बढ़ी। वे घबराकर आंगन में आ गए। पार्वती आम के पेड़ के नीचे खड़ी थी। उसकी गर्म हथेलियों में दबी थी कुल्हाड़ी। आंगन के बीच में छोटी डालियां पड़ी थीं, ताजी कटी हुई। उसकी ओर देखने की उनकी हिम्मत जवाब दे गई। वे जानते थे नौ रसों में से सबसे भयानक रस पार्वती के चेहरे को विकृत कर रहा होगा। तभी खटाक की ध्वनि गूंजी और एक पतली नन्ही डाली फिर लगा उन्हें पार्वती पेड़ को धराशायी करके ही मानेगी। दर्द को कोई भी राह मिले, निकलने दो। उन्होंने कमरे की ओर कदम बढ़ाकर समस्या से जैसे आंखें फेर लीं।
आंख ओझल पहाड़ ओझल, कहावत कहते थे उनके पिता, जबकि वे जानते हैं इतनी आसानी से ओझल नहीं होता कुछ। अचानक पार्वती ने कुल्हाड़ी नीचे गिरा दी। उसका सर झुक गया था। सर झुकाए हुए ही कुल्हाड़ी को फिर उठाया, घुमाया, फिर घुमाया, जोर लगाकर दूर फेंक दी और आम गाछ को चूम उससे लिपट कर रो पड़ी। आंसू के साथ उसकी बेबसी, रोष, क्रोध सब बहने लगा। आंखें वात्सल्य रस से सराबोर होने लगीं। तो ये थी कहानी। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर मेरे द्वारा सुनाई हुई कहानियाँ आपको अच्छी लगती हैं और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों और परिचितों में शेयर भी करें। बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।